हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं छोले बना रही हूँ और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और मैं छोले किस तरीके से, छोले का रंग काला करने के लिए क्या डालती हूँ, क्या स्पेशल चीज़ डालती हूँ, वो आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। तो मैं ना ही तो इसमें चाय पत्ती यूज करती हूँ और ना ही अनार के छिलका, ना ही आंवला, कुछ भी यूज नहीं करती हूँ। एक अलग ही मसाला यूज करती हूँ, वो आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले मैंने छोले को रात भर के लिए भिगो कर रख दिया है। पहले अच्छे से धो लेना है इन्हें, और मैं छोले सुबह बनाऊँगी तो रात भर भिगो कर रख दूँगी, क्योंकि देखिए छोले को फूलने के लिए छः से सात घंटे का टाइम लगता है, तो इसलिए छः से सात घंटे के लिए ज़रूर भिगोना चाहिए। अब ये देखिए अच्छे से साफ़ करके मैंने भिगो दिए हैं। ये देखिए छोले हमारे फूल गए हैं अच्छे से। तो अब सबसे पहले हम अपने छोले उबाल लेंगे। उबालने के लिए मैंने छोले कुकर में डाल दिए और इनमें डाल दिया है मैंने तीन चम्मच नमक। यहाँ पर मैं छोले ज़्यादा बना रही हूँ तो इसलिए तीन चम्मच नमक डाला है। ढक्कन बंद कर दिया है और इसमें मैं तीन सीटियाँ लगाकर गैस को बिल्कुल सिम करके छोड़ दूँगी। तो जब तक हमारे छोले उबल रहे हैं तब तक हम फ्राई करने के लिए मसाले की तैयारी कर लेते हैं। मसाला तैयार करने के लिए मैंने पाँच टमाटर ले लिए हैं और इन्हें पहले बॉईल कर लूँगी। देखिए यहाँ पर मैं लहसुन प्याज का यूज नहीं कर रही हूँ छोलों में, सिर्फ टमाटर से ही मैं अपने छोले फ्राई करूँगी। और अब ये देखिए इस तरीके के जब हमारे टमाटर उबल जाएंगे, जब इनका छिलका अलग होने लगेगा तो टमाटर को निकाल लेना है, उनका छिलका उतार कर इस तरीके से काट के उनका पेस्ट बना लेना है मिक्सी में पीस कर। तो ये पेस्ट मेरा तैयार हो गया है। अब छोले चेक कर लेते हैं। देखिए छोले भी हमारे उबल गए हैं। तीन सीटी लगाने के बाद गैस को कम से कम आधा घंटा के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकने देना है। छोले तभी हमारे बढ़िया उबलते हैं। अब हल्का सा इन्हें इस तरीके से चमचे से घोट लेना है। उसके बाद हम छोले फ्राई कर लेते हैं। छोले फ्राई करने के लिए मैंने सबसे पहले पतीले में चढ़ा लिया है सरसों का तेल। सरसों के तेल को गर्म होने के बाद ये मैंने अदरक ले लिया है, थोड़ा सा तेज पत्ता ले लिया है, थोड़ा सा करी पत्ता ले लिया है, दो ले लिए साबुत लाल मिर्च और थोड़ा सा ले लिया है जीरा। तो अब ये सारा सामान डाल दूंगी मैं अपने तेल में। अब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो ये सामान तेल में डाल देंगे। चटकने के बाद इसमें डाल देंगे हम अपना टमाटर का पेस्ट। अभी टमाटर का पेस्ट मैंने ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और हम मसाले बनाने के लिए सूखे मसाले ले लेते हैं। तो थोड़ी सी मैंने हल्दी ले ली है, क्योंकि इसमें डालूंगी मैं मसाला chole काले करने के लिए, तो हल्दी थोड़ी सी डालनी है। थोड़ा सा ले लिया काला नमक, थोड़ी सी ले लिया हींग, थोड़ा सा ले लिया धनिया पाउडर और अब ये है स्पेशल मसाला जिससे कि हमारे छोलों पे कलर आएगा। तो ये मैंने छोटी हेड ली है। छोटी हेड को घी में भूनकर उसे पीस कर हमने मसाला तैयार किया था। और ये मसाला देखिए, छोले ज़्यादा हैं तो एक चम्मच डाल लिया है और अगर थोड़े हैं तो उसी हिसाब से डालिएगा। और जैसे ही ये टमाटर के अंदर जाएगा तो इसका कलर अपने आप ही चेंज हो जाएगा। देखिए छोले में हम चाय पत्ती, बहुत से लोग चाय पत्ती की पोटली डाल, बनाकर डालते हैं, बहुत से लोग चाय पत्ती का पानी उबाल कर डालते हैं और कुछ लोग डालते हैं अनार का छिलका, कुछ आंवला डालते हैं। लेकिन जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो है छोटी हेड। छोटी हेड को घी में भून कर पीस कर रख लीजिए और उसका पाउडर डालिए छोलों में। तो वो क्या है कि गैस भी नहीं बनाएंगे छोले और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। छोले फ़ायदा ही करेंगे, आपको नुकसान नहीं देंगे। चाहे आप रात में खाइए चाहे सुबह में खाइए। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा छोटी हेड डाल के। तो अब यहाँ पर मैंने छोले फ्राई कर लिए हैं, उनमें पानी डालकर उबाल कर अच्छे से छोले मिक्स कर दिए हैं। अब ये देखिए दो से तीन उबाल आने के बाद हम अपनी गैस को बंद कर देंगे। देखिए बिल्कुल परफेक्ट छोले हमारे तैयार हुए हैं। अभी मैं आपको दिखा दूंगी कि छोटी हेड छोटी हेड किस तरीके की होती है और उसे किस तरीके से आपको घी में भूनना है, वो मैं वीडियो के लास्ट में वीडियो डाल रही हूँ। तो अभी ये देखिए यहाँ पर हमारे छोले तैयार हो गए हैं। अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बाउल में निकाल लेंगे। तो देखिए अच्छा कलर भी आ गया है और छोले हमारे परफेक्टली तैयार हो गए हैं। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूरियाँ बनाई हैं और पूरी और छोले के, पूरी छोले के साथ हम गर्मा गर्म सर्व कर रहे हैं। तो ये है देखिए छोटी हेड, इसको घी में जब आप भूनेंगे तो ये इतनी इस तरीके से फूल जाएगी और उसके बाद बहुत ही अच्छे से ये पिस जाएगी। तो इसका पाउडर बनाकर रख लीजिए और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। ये देखिए इसका पाउडर ही तैयार कर लिया है हमने और इसी को हम बनाकर रखते हैं छोले में डालने के लिए। Thank you so much.